दोस्तों, अगर आप हर रोज त्रिफला घी खाते हैं तो ज़िंदगी में कभी भी आपका पाचन खराब नहीं होगा। आपको पाचन से संबंधित कोई भी समस्या नहीं आएगी। आपको ज़िंदगी में कभी भी पेट में गैस नहीं बनेगी, पेट में एसिडिटी नहीं बनेगी, पेट में दर्द नहीं होगा। जो त्रिफला घी होता है, यह गाय के घी से ही बनाया जाता है, यानी यह गाय का घी होता है, लेकिन इसके बीच में त्रिफला को ऐड किया जाता है। त्रिफला में गाय के घी को पकाया जाता है, जिससे त्रिफला घृत बनकर तैयार होता है। ये जो त्रिफला घी होता है, यह एक दवा के समान ही शरीर में काम करता है, बशर्ते कि आप इसे उचित मात्रा में खाएँ और सही तरीके से खाएँ। इस वीडियो में मैं आपको त्रिफला घी की सही मात्रा बताऊँगा और इसे कैसे खाना है ताकि आपको ज़िंदगी में कोई भी बीमारी ना लगे, ये भी बताऊँगा। अगर आप रोज़ाना त्रिफला घी खाते हैं तो आपको ज़िंदगी में कभी भी मल त्याग से संबंधित कोई भी समस्या नहीं होगी, मल त्याग से संबंधित कोई भी बीमारी नहीं होगी, जैसे बवासीर वगैरह, और आपको ज़िंदगी में कभी भी कब्ज का सामना नहीं करना पड़ेगा। त्रिफला घी पेट से जुड़ी बीमारियों और आंतों से जुड़ी बीमारियों को दूर करता है। अगर आप हर रोज त्रिफला घी का सेवन करेंगे तो आपका वज़न कभी नहीं बढ़ेगा, आपका वज़न हमेशा जितना होना चाहिए उतना ही रहेगा। अगर आप त्रिफला घी का सेवन करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर कभी नहीं बढ़ता, क्योंकि त्रिफला घी ब्लड प्रेशर को ठीक करता है। आपके शरीर में कभी भी कमजोरी नहीं आती। ये एक बहुत ही शक्तिशाली आयुर्वेदिक औषधि है। त्रिफला घी खाने से कभी भी मानसिक बीमारियाँ व्यक्ति को नहीं लगती और व्यक्ति कभी भी अस्थमा की बीमारी का शिकार नहीं होता। अस्थमा के अलावा और जितने भी वात रोग होते हैं वे आपको कभी नहीं लगेंगे अगर आप हर रोज त्रिफला घी का सेवन करेंगे। अगर आपके शरीर में किसी तरह से कोई विषाक्तता आ गई है, कोई जहरीलापन आ गया है, जैसे पोल्यूशन की वजह से, खाने में केमिकल की वजह से, किसी भी तरीके से अगर आपके शरीर में जहरीलापन आ गया है तो त्रिफला घी शरीर से इस जहरीलेपन को दूर कर देता है। अगर आपके शरीर में किसी भी तरह की कोई सूजन है तो त्रिफला घी सूजन को दूर करता है। जो लोग हर रोज त्रिफला घी खाते हैं उनके शरीर में कभी भी सूजन नहीं होती, उनको कभी भी सूजन से जुड़ी बीमारियाँ नहीं होती, जैसे अर्थराइटिस, जोड़ों का दर्द वगैरह। जो लोग हर रोज त्रिफला घी खाते हैं उनकी त्वचा बहुत सुंदर होती है देखने में, त्वचा बिल्कुल चमकदार होती है और त्वचा के ऊपर झुर्रियाँ नहीं होती। जो लोग त्रिफला घी खाते हैं उनके बाल कभी नहीं झड़ते, उनके बालों में चमक होती है, शाइन होती है और बाल घने होते हैं। त्रिफला घी खाने वालों के शरीर से कभी भी बदबू नहीं आती और त्रिफला घी खाने वालों को कभी भी डायबिटीज नहीं होती। त्रिफला घी पूरे स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है और जीवन को लंबा बनाता है। यह एक जीवन दान देने वाला चमत्कारी घी है। त्रिफला घी खाने वालों को कभी भी शारीरिक थकान महसूस नहीं होती और मानसिक तनाव नहीं होता उनको कभी भी। तो ये फायदे हैं त्रिफला घी के। अब आपको त्रिफला घी खाना कैसे है? आप एक से दो चम्मच त्रिफला घी हर रोज खा सकते हैं। इसे खाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप इसे अपनी दाल या सब्जी में ऐड करके खाएं। अगर आप एक चम्मच त्रिफला घी खाना चाहते हैं तो आप सुबह खाएं, सुबह के नाश्ते में। अगर आप दो चम्मच त्रिफला घी खाना चाहते हैं तो फिर आप एक चम्मच सुबह के नाश्ते में खाएं और एक चम्मच रात के खाने के साथ खाएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जीवन बहुत ज्यादा खुशहाल होगा, आपकी सेहत बहुत अच्छी बनी रहेगी और आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रहेंगे।